बिल्कुल ही जो सैमसंग के मोबाइल आते थे एज शेप में, ये टोटली एज शेप में बनाया गया है। और कलर के देखें दोस्तों, कलर बहुत ही इसका अमेजिंग कलर है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं honor 50 mobile जो कि 5G है और कुछ ही दिन पहले मार्केट के अंदर लॉन्च हुआ है। आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। बहुत ही एक अमेजिंग और डिफरेंट वीडियो होने वाली है मेरे चैनल के ऊपर, क्योंकि मैंने अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ पहली बार मोबाइल की। और इसके अंदर हम देखने वाले हैं कि 5G mobile के अंदर हमें क्या क्या मिलने वाला है और इसके क्या क्या फीचर्स हैं और इसकी फर्स्ट लुक कैसी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, साथ दिए गए बेल के आइकन पे जरूर क्लिक कीजिएगा ताकि मेरी तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशंस मेरे प्यारे दोस्तों तक मिलते रहें। तो चलिए चलते हैं और देखते हैं कि इसकी फर्स्ट लुक कैसी है। तो दोस्तों ये रहा honor 50 का बॉक्स जो कि 5G mobile है। आज हम इसकी देखने वाले हैं कि इसकी फर्स्ट लुक किस तरह से है। ये इसका बॉक्स है, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसका ऊपर जो कवर था वो पहले ही रिमूव कर दिया है। तो दोस्तों सबसे पहले तो हमारे पास यहाँ पर एक मोबाइल अवेलेबल है जिसकी बहुत ही एक इंटरेस्टिंग सी रैपिंग में जिसको पैक किया गया है। पीछे देखें एक दो कैमराज हैं। तो चलें इनके फीचर्स पे भी बात करेंगे। पहले देखते हैं कि बॉक्स में हमें और क्या क्या मिलने वाला है। तो यहाँ पर देखें कि एक मज़ीद एक कवर है जिसके अंदर यहाँ पर आपको सबसे पहले सिम के लिए एक पिन दी गई है जो कि बहुत खूबसूरती से रिंग टाइप डिज़ाइन की गई है। और इसके अंदर दोस्तों आप यहाँ पर हमें एक ट्रांसपेरेंट बैक कवर देखने को मिल रहा है मोबाइल के लिए जो कि बहुत ही खूबसूरत सा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक जो है वो आपको हैंड फ्री दी गई है जो कि सी टाइप है। तो चलें इस पे भी बात करेंगे। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों हमारे पास एक अवेलेबल है जो कि सी टाइप इसकी डेटा केबल है और यहाँ पर एक चार्जर अवेलेबल है हमारे पास। और यहाँ पर आप देख सकते हैं 66 वाट का हाई स्पीड चार्जर है जिसे सुपर चार्जर कहा जाता है honor 50 का, और बहुत ही अमेजिंग चार्जर है। तो दोस्तों सबसे पहले चार्जर पे बात करते हैं। honor 50 ये देखें 66 वाट का एक सुपर चार्जर है जिसकी फर्स्ट लुक बहुत ही अमेजिंग है और इसे एक रैपर के अंदर यहाँ पर रैप किया गया है। अगर आप रैपर को रिमूव कर दें तो एक बहुत ही अमेजिंग सा चार्जर आपको यहाँ पर देखने को मिलता है जो कि आपके मोबाइल को 25 से 30 मिनट में पूरा चार्ज कर देगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमारे पास एक डेटा केबल मौजूद है जो कि चार्जर के लिए है और ये सी टाइप डेटा केबल है। इसकी आप लेंथ देख सकते हैं, काफ़ी बहुत लंबी लेंथ नहीं है पर एक स्टैंडर्ड इसकी लेंथ है। और इसका आप अंदर से कलर देख सकते हैं, लाइट ऑरेंज से कलर का है। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने इस सी टाइप हैंड फ्री को यहाँ से बाहर निकाल दिया इसके बॉक्स से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बहुत ही एक कमाल की हैंड फ्री और इसका साउंड बहुत ही एक खूबसूरत सा साउंड होता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मोबाइल है हमारे पास। तो सबसे पहले हम मोबाइल को जो है वो उसका कवर उतार देते हैं और यहाँ पर मैं आपको मोबाइल की फर्स्ट लुक दिखाने लगा हूँ, बाकी बातें हम तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों ये मोबाइल की फर्स्ट लुक। यहाँ पे नीचे हमारे पास इसके स्पीकर्स मौजूद हैं। यहाँ पर सी टाइप जो है इसकी चार्जिंग के लिए पॉइंट दिया गया है और हैंड फ्री भी यहीं पर आप लगा सकते हैं। यहाँ पर एक माइक है और यहाँ पर आपके पास दो सिम्स का ऑप्शन है।
हमारे पास दोस्तों कुछ इस तरह से जैकेट दी गई है सिम की। यहाँ पर मैंने सिम्स लगा दी हैं इसके अंदर, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप दोनों सिमों को लगा सकते हैं और ये गिरेंगी नहीं। सिम मैंने आपको यहाँ पर इसलिए लगा के दिखाई है, देखें गिर नहीं रही, मैं इसे यहाँ पर हिला रहा हूँ, लेकिन दोनों तरफ आप सिम जो है वो पुट कर सकते हैं। बहुत ही एक डिसेंट सी डिज़ाइनिंग यहाँ पर की गई है। उसके बाद दोस्तों आपको राइट साइड पे दो बटन मिलते हैं, ये वॉल्यूम अप एंड डाउन का बटन है, साथ में पावर ऑन ऑफ और रीस्टार्ट का बटन दिया गया। और ये इसकी बैक साइड है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमारे पास एक कैमरा अवेलेबल है और ये भी एक नीचे कैमरा है, इस पर भी हम आगे चल के बात करते हैं। यहाँ पर दो हमारे पास माइक्स दिए गए हैं, एक माइक नीचे था और टोटल इसमें 3 माइक्स हो गए। और देखें दोस्तों बिल्कुल ही एज लुक है। यहाँ पर अगर आप इसकी लुक को देखें तो बिल्कुल ही जो सैमसंग के मोबाइल आते थे एज शेप में, ये टोटली एज शेप में बनाया गया है। और बहुत ही इसकी प्राइस के बारे में भी एंड पे हम बात करेंगे कि इसकी प्राइस अभी क्या चल रही है। और कलर के देखें दोस्तों, कलर बहुत ही इसका अमेजिंग कलर है। तो मेरे प्यारे दोस्तों अब एक एक करके इस मोबाइल के फीचर्स की बात करते हैं। यहाँ पर हमने इसकी फर्स्ट लुक देखी, बहुत ही अमेजिंग है। इसे यहाँ से मैंने ऑन भी कर लिया है। तो अब इसके एक एक करके सारे फीचर्स की बात करते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर आप इसका डिस्प्ले देखें जो कि एज शेप में है और बहुत ही एक कमाल का यहाँ पे डिस्प्ले आपको एजेस पे नज़र आ रहा है। बहुत ही एक कमाल का इसका डिस्प्ले है। उसके बाद दोस्तों बात की जाए इसके जो शेप के हवाले से, इसकी स्क्रीन के हवाले से, तो 6.57 इंचेस इसका जो है वो डिस्प्ले है, जो कि बहुत ही अमेजिंग डिस्प्ले है इसका। और यहाँ पर इसके टॉप के ऊपर यहाँ पर सेंटर में बिल्कुल आपको जो है वो आपको कैमरा दिया जाता है, फ्रंट कैमरा यहाँ पर आपको बिल्कुल यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसके यहाँ पर टॉप पे बिल्कुल सेंटर में आपको फ्रंट कैम नज़र आएगा। अब कैमरों की बात की जाए तो फ्रंट कैमरा इसका जो है वो 32 मेगापिक्सल्स है। अगर बैक कैमरों की बात की जाए तो बैक कैमरा जो ऊपर वाला एक बड़ा कैमरा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये जो है 108 मेगापिक्सल है। दोनों का रिजल्ट आपके सामने है, बैक कैमरे का भी 108 मेगापिक्सल वाले का भी और सेल्फी वाले का भी स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे नीचे जो छोटे 4 कैमरे हैं, इनके बारे 3 कैमरे, इनके बारे में बात की जाए, ये वाला कैमरा सिर्फ 8 मेगापिक्सल का है जो कि अल्ट्रा वाइड के लिए यूज़ किया जाता है। और उसके साथ यहाँ पर नीचे अवेलेबल है 2 मेगापिक्सल का वाइड और 2 मेगापिक्सल का जो है हमारे पास डेप्थ कैमरा। इनके रिजल्ट्स भी आपके पास स्क्रीन पे सामने। और मजे की बात, जो आपका जो फ्रंट कैम है इसमें भी वाइड एंगल आप सेल्फी ले सकते हैं। उसके बाद दोस्तों इसकी बात की जाए मेमोरी के हवाले से, तो इसकी जो मेमोरी है वो 6 GB और 128 GB है। ये 6 GB और 256 GB के साथ भी आता है, 8 GB 256 GB के साथ भी आता है और 12 GB और 256 GB के साथ भी इसका प्रो मॉडल अवेलेबल है मार्केट के अंदर। ये अभी मेरे हाथ में जो है वो 6 GB और 128 GB इसका मॉडल है, मतलब इसकी जो रैम है वो 6 GB और 128 GB है। अगर इसके प्रोसेसर की बात की जाए तो इसमें ओक्टा कोर का प्रोसेसर यूज किया गया है जो कि स्नैपड्रैगन है। बहुत ही अमेजिंग स्पीड है, गेमिंग के लिए बहुत ही बेस्ट मोबाइल है ये। इसके बाद दोस्तों फिंगरप्रिंट की बात की जाए तो यहाँ पर अब फिंगरप्रिंट इसका अवेलेबल है, क्योंकि ये सुपर एमोलेड स्क्रीन है तो इसका फ्रंट के ऊपर ही फिंगरप्रिंट यहाँ पे सेंसर दिया गया है। यहाँ पर आप देखें बहुत ही कमाल का सेंसर है, बड़ी जल्दी ये जो है वो सेंस कर लेता है। उसके बाद यहाँ पर फेस आईडी भी अवेलेबल है, अगर आप फेस के जब सामने कैमरा करेंगे तो इसको अनलॉक कर देगा। उसके बाद दोस्तों अगर इसकी बैटरी की बात की जाए तो 4300 mAh इसकी बैटरी का साइज है, जो कि बहुत अमेजिंग है। इसके बाद एक सबसे अमेजिंग फीचर जिसके ऊपर मैं बात करने वाला हूं वो है 5G का ऑप्शन अवेलेबल है। यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर 5G अभी भी मेरा कनेक्टेड है। अगर आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा हो तो यहाँ पर देखेंगे 5G यहाँ पर मेरा कनेक्टेड है। अगर आपके पास 5G internet available है तो बहुत ही कमाल की स्पीड आती है। मैंने इसको पर्सनली तौर पर यूज़ किया है। 5G के ऊपर कंटिन्यू 8 घंटे तक मैंने इसके ऊपर नेट को इस्तेमाल किया तो कंटिन्यू 5G के ऊपर इसकी 8 घंटे तक बैटरी टाइमिंग है, जो कि मेरे लिए बहुत अमेजिंग है। चूँकि मैं पहले भी इंटरनेट बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूं तो यहाँ पर 5G के ऊपर 8 घंटे निकालना, 4G के ऊपर 8 घंटे मोबाइल नहीं निकालते अगर उसे कंटिन्यू यूज़ किया जाए तो 4G के ऊपर भी 8 घंटे के बाद मोबाइल जो है वो डेड हो जाते हैं, 8 घंटे से पहले ही डेड हो जाते हैं। तो ये 5G के ऊपर 8 घंटे निकाल रहा है, जो कि बहुत ही अमेजिंग बैटरी टाइमिंग है। अगर आप कंटिन्यू यूज़ ना करें तो ये 2 से 3 दिन इसकी बैटरी टाइमिंग आप यूज़ कर सकते हैं बड़े ही ईजिली तौर पे नॉर्मल यूज़ के साथ। उसके बाद दोस्तों बात की जाए प्राइस के हवाले से तो इसकी $400 प्राइस है। आप अपने इसे करेंसी में कन्वर्ट कर सकते हैं। पाकिस्तानी रुपीस में देखा जाए तो 66,000 है, लेकिन अभी ये मॉडल पाकिस्तान में लॉन्च नहीं किया गया। इसके अलावा इंडियन रुपीस में भी आप इसकी प्राइस को कन्वर्ट कर सकते हैं। $400 इसकी मार्केट रेट है। $400 को मल्टीप्लाई कर लें अपनी करेंसी के हिसाब से, आपको पता लग जाएगा इसकी कितनी प्राइस है। इतनी प्राइस के अंदर दोस्तों इतना अच्छा मोबाइल मिलना मुश्किल है, क्योंकि ये बहुत ही एक अमेजिंग मोबाइल है। इतनी प्राइस के अंदर इतनी स्पीड और सबसे अमेजिंग इसके अंदर जो फीचर है जिसके ऊपर लास्ट में मैं बात करने वाला हूँ वो है, यहाँ पर आप देख सकते हैं प्ले स्टोर। यहाँ पर आप देखेंगे प्ले स्टोर का फीचर हमारे पास अवेलेबल है, जो कि इसके अंदर ऑटोमेटिकली फिक्स था, पहले से ही इंस्टॉल किया गया था। अब आप गूगल की कोई भी यहाँ से ऐप जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं और गूगल की सारी ऐप्स इसमें जो है वो चलने वाली हैं। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट में अपना एक्सपीरियंस बताएं कि अगर आप ये मोबाइल यूज़ कर रहे हैं तो आपको कैसा लगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।